तो आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप ये बैक्डाउंड में देख सकते हैं कि मैंने अपने पीसी में एक लाइव वालपेपर सेट किया है तो इसी तरीके से किसे आप अपने पीसी लाटप में इसी कोई भी लाइव वालपेपर किसे सेट कर सकते हो तो चली वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले आपको अपने विडियोस 10 की यहाँ पर डेस्टॉप लाइव वालपेपर यहाँ पर सर्च करना है Microsoft Store के अंदर यहाँ पर सर्च कर लेने के बाद एंटर पर क्लिक कर देना है और फिर यहाँ पर आप देख सकते हो एक आप यहाँ पर आजाएगा डिस्टॉप लाइव वालपेपर आपको सिंप्ली इसे डाउनलूड कर लेना है तो मैंने इसे अल्री डाउनलूड करके रख सकते हो यहाँ पर आप मैंने यह अल्री एक लाइव वालपेपर सेट करके रखा हुआ है तो यहाँ पर इसके अंदर एक ही मतलब मैं कौन यहाँ पर बहुत सकता हो कि यहाँ पर आपको जो आपकी वीडियो की फॉर्मेट हो वह WMV में होनी चाहिए तो आप सिंप्ली यहा आपको आपको अपनी जो वीडियो है यहाँ पर अपने एक फोल्डर में सिलेट कर लेनी है तो सिलेट कर लेने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो डिस्टॉप मैंने अलड़ी से सिलेट करके रखा हुआ है तो यह निव फोल्डर को आपको यहाँ पर सिलेट कर लेना है O.K. पर click कर देने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर मैंने यह video select कर लिए तो इसी तरीके से आप यहाँ पर कोई भी अपना wallpaper जो है यहाँ पर live set कर सकते हो अपने कोई भी video format के जरीए आपको इसे simply WMV format में इसे convert कर लेना है तो इसी तरीके से आप कोई भी मतलब कोई भी आप यहाँ पर मैंने इंडियन वेविंग फ्लाइग यहाँ पर रखा हुआ है आप यहाँ से कोई भी वीडियो को अगर आपको वीडियो अची लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले मिलते हैं जल्ली नेक्स वीडियो में तब ते के लिए बाए बाए इस अल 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 यहाँ अल्ई घ्सक्राइब कर का उढ़ है